आज के वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने जो पोको एफ़न का फोन है उसके अंदर कैसे एंडुड़ पी जी एसाई इमेज हो उसको फ्लेश कर सकते हैं काफी सारी जो हैं एंडुड़ पाई की जो जी एसाई इमेजेस हैं वो एवेलेबल हैं जिसे हैवक की हो गई पिक एकसेल एकस्पीरियंस हो गया और काफी सारी कम साथ से आट जो है जो जी जी एसे इमेजेस है वो आपके लिए अवेलेबल हैं तो सर्फ आपको करना क्या है कि आपको जो फाइल को एक बर फ्लेश करना है तो मैं बहुता हूँ कैसे आप पोग एफ़न में फ्लेश कर सकते ह तो जैसे कि आप देख पारें इसने में हम पोगो एवन के नदर जो एंडूड पाई का जो एडूड वर्शन है उसको यूज कर रहे हैं हम इन इसके नदर फ्लेश करके एरो ओएस जो है उसकी पी उसकी जो जी एस इमेज है मैं आपको दिखा रहेता हूं आप फोन में जाके यह दिखें आपको फ्लेश करनी है इसके लिए आपके फोन का बूट्र अनलॉक होना चाहिए और ट्वर्प कस्टम रिकवरी इंस्टॉल होने चाहिए अगर आपको नहीं पता है कैसे करते हैं तो डिश्क्रिप्शन में आपको दो लिंक मिल जाएंगे या वीडियो जहां करते हैं तो थोड़ से आप控शन करते हैं तो दोपा उसकी है आपको थीचल ंगाण गरते हैं या फिर नो पर डाल दूँँआ जहां से आपको डाउनोड करना है तो आपको इंस्टॉल कैसे करने हैं वह बताता हूं आपको जो GSI की जिप फाइल है वह लेनी है और उसके नदर को अंजिप करके उसके नदर एक फाइल होती है सिस्टम इमेज उसको अपने फॉन में सेव कर लेना है औ आपको यह वाली फाइल चाहिए आपको जिप फाइल फ्लेश नहीं करने है आपको सिस्टम इमेज फाइल फ्लेश करने है जिप फाइल जो काम नहीं करेगी आपको यह दिहान रखना है इसको अंजिप कर लेना है तब आपको यह फाइल मिलती है और ओपने इंस्टॉल करन पे तो जैसे ही TWRP पे आपका फोन बूट करेगा आपको कुछ इस तरीए का लियाओट देएगा इस टाइम पे थोड़ी से इसू चल रहे हैं तो आपको ज्यादा इसमें स्क्रीन ब्राइटनेस देखने को नहीं मिलेगी थोड़ा डल से दिएगा बट आप देख सकते हैं सार आपको फाइले से टीव वह भी डिलीट हो जाएंगे इसके बात स्वाइब कर देंगे स्वाइब करने के बाद आप बैक जाएंगे वंपेज पर इंस्टॉल पर आपको इस तो इमेज की फाइल वह सर्च करने हैं अभी आपको यहाँ पर जिख रही होगी बट हमने जिप टैप करेंगी आपकल जीव दो के लिसकत कि स्टोरिज एंड इंस्टॉलिमिझ पर एंपको यहां पे ज्मीच Kennet को सिंट करने के शacasत्रसक्राइब करेंगे श्टॉल्मेज सेलोट करने की सब्सक्राइब को सभाइब करने क्तरफिकी और एयुक्ना कंवvoorbeeld मेरें मेंश्स और स है और आप उसका रीबूट सिस्टम कर से तो यह देख पा रहे हों कि थोड़ा पास में आखे जिस पर लिखा है image flash completed आप वापिस आएंगे जैसे आप वापिस आते हैं आपको इंस्टॉल के ओपर टाइप करना है इंस्टॉल पर टाइप करके आपको जो ओपन जीप फाइल ती उसको एकपर सेलेट करेंगे और स्वाइब तो ने इंस्टॉल गुश्टे और आपके फॉन में इंस्टॉल हो जाएंगा ताकि आप गोगल एप्स को ठीक तरीके से इस system image के साथ जो जो Aero OS की जो हमनी GSI image flash की है उसके साथ यूज कर सके हैं अगर आप इस फाइल को flash नहीं करते हैं तो आपको कोई भी Google की application नहीं वे लिए अगर इस फाइल को flash करते टाइम है आपको कोई एरर आता है तो आपको क्या करना है अब थोड़ी दिर में जैसी फ्लैश हो जाएगी आपको क्या करना है रीबूट सिस्टम कर दिना है उससे पहले वाइप कर दीजिए और अब रीबूट सिस्टम डून इंस्टाल तो अब जो है हमारा फोन जो बूट होगा और फर्स पूट जो है थोड़ा सटाइम लेगा न नहीं हुई है तो यह देख पार है आप अब अब फाइदा अपने फोन में उठा पाएंगे यह एक जो था कस्टम रूम की जिप फाइल नहीं थी एक प्रोजेक्ट्रबल सपोर्ट जो डुवाइस होते हैं उनके अंदर आप जो है पाई के जीएसाई इमेज को फ्लैश कर यह जीएसाई में किसी भी फोन पर काम करें कि जीएसी इमेज ती एस्पेसिली टोको एफ़ बन के लिए यह आप रेड्मी नोट भाई प्रोभ वह वीच्ज कर सकते हैं जो फो फोन ट्रेबल सपोर्ट हैं उसके अंदर आप पाई के जीएसाई इनवेज को फ्लैश कर सकते कुछ इस तरीका एनी मशिन आये का उसके बाद आपको एक सेट अप की सीन अजाई जाती है जहां पर आप स्टार्ट करेंगे और सारी चीजों को अपने फोन के अंदर सेट अप कर लेंगे जैसे आपको वाइफाइव करना इमेल एडिको सेट अप करने के बाद आप सारी ची कमेंट कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले और बेल के आइकन को जुरूर प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाले दिनों में आपको पोको एफवन करेंट जो भी अप्टेट्स हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीड